हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे टीनू स्टडी पॉइंट के अंदर। तो आज हम पढ़ने वाले हैं exercise 10.1 के क्वेश्चंस, class 6 की मैथ की बुक है। अगर आप वीडियो में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक का बटन भी दबा दीजिए। तो अब हम फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है find the perimeter of each of the following figures. तो क्वेश्चन में ए पार्ट जो है वो अब हम करने वाले हैं। तो ए पार्ट, अगर हम पैरामीटर निकालते हैं तो हमें ऑल साइड्स का सम जरूरी है। तो हम लिख सकते हैं ऑल साइड सम। तो ऑल साइड का sum four plus two plus five plus one is equal to हम लिख सकते हैं। और ये जो सारी जो नंबर्स के यूनिट्स हैं वो सेंटीमीटर हैं। जो यूनिट्स हैं वो सेंटीमीटर में, मतलब सारी इक्वल सीक्वेंस इक्वल यूनिट में होनी बहुत ज़रूरी है। तो अब इनका आंसर इक्वल यूनिट में मानिए सेंटीमीटर में है, तो ये सब सेंटीमीटर में है, तो इनका आंसर भी सेंटीमीटर में ही निकालेंगे हम। तो two plus five plus one plus four होता है। तो अभी हम करके देख लेंगे। तो इसका आंसर आएगा हमारा ट्वेल्व। हम ट्वेल्व लिख सकते हैं। तो आपको इतना समझ में आ गया है। तो अब हम बी पार्ट देखते हैं। तो अब हम बी पार्ट में करते हैं। बी आल जो वो साइड्स हैं वो इक्वल हैं, मानी सेंटीमीटर्स में all side, all centimetre side. तो अब हम साइड लिख सकते हैं। इतना समझ में आया। तो अगला देखते हैं। इसमें लिखा हुआ है पेरीमीटर निकालना, तो पेरीमीटर के लिए सम करते हैं। Thirty five plus twenty three plus thirty five plus forty, मतलब इनका आंसर भी सेंटीमीटर्स में ही आएगा।
सेंटीमीटर में आएगा। तो thirty five plus twenty three plus thirty five plus forty होते हैं। तो ये होगा वन हंड्रेड थर्टी थ्री। यहाँ तक समझ में आया? अब हम सी पार्ट करते हैं। तो हम सी पार्ट लिखते हैं। अब ऑल साइड सेंटीमीटर में है तो इनका आंसर भी हमारा सेंटीमीटर में ही आएगा। तो ये एक ऑल साइड सेम्स हैं तो हम ये लिख सकते हैं फिफ्टीन इंटू फोर, क्योंकि ऑल साइड सेम है और फोर साइड्स हैं और फिफ्टीन सेंटीमीटर की एक साइड है, तो हम ये लिख सकते हैं। तो अब इसका आंसर आएगा, तो इसका ये इधर आंसर लिख रहा हूँ मैं, इसका आंसर आएगा हमारा सिक्सटी। यहाँ तक समझ में आया? तो ये हमारा डी पार्ट देखते हैं हम। तो हम डी पार्ट लिखते हैं, ऑल साइड इन सेंटीमीटर, तो हम फाइव इंटू फोर लिख सकते हैं, क्योंकि फाइव तो साइड्स हैं और फोर इनका एक साइड की फोर सेंटीमीटर है, तो उसका सारों का सम हो जाएगा। ये इस तरीके से इंटू में करेंगे तो हम, तो इसका पेरीमीटर निकल आएगा। तो ये आएगा हमारा ट्वेंटी सेंटीमीटर। इतना हो गया। अब हम ई पार्ट करते हैं। तो ई पार्ट करने के लिए हम ई लिखते हैं और इसमें लिखते हैं ऑल साइड इन सेंटीमीटर और इनका प्लस करते हैं two point five plus two point five plus zero point five. ये लिख लेंगे हम इतना पूरा, इनका सम लिख लेंगे। इनका सम करना है अब हमें, तो इनका सम सेंटीमीटर में आएगा, तो हम इसका सारा सम आएगा फिफ्टीन सेंटीमीटर, क्योंकि two point five plus two point five five centimetre होता है और ज़ीरो पॉइंट फाइव और ज़ीरो पॉइंट फाइव वन सेंटीमीटर होता है, तो फाइव प्लस वन सिक्स हो जाएगा और सिक्स में फोर प्लस करेंगे तो टेन हो जाएगा और टेन में फोर प्लस करेंगे तो फोर्टीन और फोर्टीन में प्लस वन तो फिफ्टीन, तो ये फिफ्टीन सेंटीमीटर हमारा आ जाएगा आंसर।
तो अब हम एफ पार्ट देखते हैं। ये हम इधर एफ पार्ट लिख देंगे, ये एफ पार्ट आ नहीं रहा है। तो हम इस साइड से शुरू करेंगे और ऐसे जाते हुए टू तक कर लेते हैं हम पहले। तो पहले आएगा हमारा एफ पार्ट, लिखते हैं ऑल साइड इन सेंटीमीटर, ये लिख लेंगे हम। फिर करते हैं हम three plus four plus one plus three plus two कर लेते हैं। इसका आएगा सम। तो थ्री फोर ज़ा होते, थ्री को और फोर को प्लस करेंगे तो seven, seven plus one eight, eight plus three eleven और इलेवन प्लस टू हमारे थर्टीन हो जाएंगे। हम थर्टीन कर लेंगे। अब यही बात हम इन, ये देख सकते हैं आप, इसका सम हम करें इस पार्ट का, ये जो फिगर पे सर्कल है इस पार्ट का अगर हम सम करें सारे नंबर्स का तो वो ज़्यादा मेहनत पड़ेगा। जैसे आप देख रहे हैं ये एक एक साइड का हमने सम किया है, ये इस पार्ट, इतने पार्ट का हमने सम किया है, ये जो स्मॉल सर्कल दिख रहा है ना। तो अगर हम ऐसे ही इस पार्ट का, माने इन दोनों पार्ट का सेम आएगा क्योंकि इनकी डिजिट सेम है, इसका भी सेम आएगा, आएगा नहीं, और इसका भी सेम आएगा। तो ये कितने सर्कल्स बन रहे हैं हमारे, वन, ये वन बन रहा है, ये टू बन रहा है, ये थ्री और ये फोर, फोर। तो हम इसे इंटू फोर लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते हैं? तो अब थर्टीन फोर ज़ा कितने होते हैं, अगर आपको टेबल याद होगी तो ये आसानी से हो जाएगा। थर्टीन फोर ज़ा होते हैं फिफ्टी टू, और ये सारी जो यूनिट्स हैं वो हैं सेंटीमीटर में। तो ये इरेज कर देता हूँ मैं एक बार, समझ में आ जाए। तो ये सारी यूनिट सेंटीमीटर में है, तो हम लिख सकते हैं सेंटीमीटर में है फिफ्टी टू सेंटीमीटर। आज के लिए ही इतना ही, अब अगली वीडियो में देखेंगे। ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें।